हाई गाईज सबको वेरी गुट मॉनिंग तो आज हमारा गुरुबार है और लक्ष्मी पुजा है ये भी एक लक्ष्मी पुजा है हमारे ओडिया में इसको सुद्ध सा भरत पोलते हैं तो मैं सुवेशबे उटके हूँ और अभी जाओंगी नहाने के लिए और काम खतम करके पुजा का सामान ठीक करूँगी कल रात को ही मैं घर पर सब पुजा लगाई थी वालकोनी वगेरा सब क्लीन करती थी लेकिन जोटी नहीं डाले थी तो अभी मैं नहाके आके जोटी डाल रहे हूँ यहाँ पे भगवान बिठाया जाएगा मैं आज पुजा नहीं कर सकती मे यहाँ पे पूरी मेरी जो एंट्री है एंट्रान से उसके पास बेट के डाल रहे हूँ जोटी यहाँ पे आपको जोटी विल्कुल नहीं दिखेगा क्योंकि टाइल पड़ा हुआ है टाइल वाले घर में यही प्रोग्रम होता है कि जोटी दिखता ही नहीं सुख जाएगा तो थोड़ा थोड़ा दिखेगा ज्यादा नहीं तो मैं सारे सामान ठीक कर चिप्रियों हजबन के नहान के लिए नहा के आएंगे तभी वो पुजा स्टार्ट करेंगे तभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी हमारे जो ओडिया लोगों का ना जो कुछ भी मतलब पुजा होता है घर में यह आलता लगाया जाता है मुझे भी आलता लगाना बहुत पसंद है आप लोगों में से किस-किस को सब पसंदे मुझे कमेंट करके बताना मुझे तो बहुत पसंद है जो भी पुजा होता है मैं आगे लगा लेती हूँ, अभी तो कोई भी पुजा स्टार्ट नहीं हुआ है, हस्बिन का नहाना ही खतम नहीं हो रहा है, आने के बाद पुजा स्टार्ट करते हैं अभी तो कोई पुजा स्टार्ट करते हैं अभी तो कोई पुजा स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स, पुजा खतम हो गया है, अचली मैं पुजा नहीं कर रहे थी, मेरे हस्बिन पुजा कर रहे थे, थोड़ा सा मेरी प्रॉब्लम है इसलिए जो सब कुछ करना था मैं कर ली, मतलब जोटी वोटी वगेरा जो भी हमारे ओडिया लोग पर डालते हैं अचली हमारे ओडिया लोगों का सुदसा बता और एक जो मानवसा गुरुगर बोलते हैं वो दोना ही होता है लेकिन मेरी माइका के साइट में बहुत थोड़ा सा लग है जितने बार भी सुदसा बता वानियर में पढ़ता है वो सारे पुजा किया जाता है लेकिन मेरी ससुराल के साइट में थोड़ा सा अलग है साल में एकी बार हमार बत पहनते हैं यह वाला बत इसको सुदसा बत बोलते हैं जो कि मैं हमेसा पहनते थी आप लोगों मैंसे बहुत से लोग मुझे पूछ भी रहते कि दिये हाथ में क्या है तो यह सुदसा बत यह महत तो बहुत है इसको गुम हो जाता है या किसी को देर देता हो तो बोलते हैं कि कंदे से लक्षमी जी छोड़के चले जाते हैं इसको धान से रखना पड़ता है और मेरी मायका के साइट में यह डाइना हाथ में पहनते हैं और मेरी ससुराल के साइट में बाएं हाथ में मायकन के साइड में बुजा है रiegen कर दाइएं मेरे माइकी के साइड में आज बुजा भर मट मुजा हो रहा है जैसी मेरे चाला किया जाता है जोटी ला बना हमान को पुजा हो दाइए तो आज थोड़ा सा पुजा का टाइमिंग बहुत कम था तो इसलिए जो मंडा पिठा को बनाई मैं सिफ केले से ही पुजा कर दी क्योंकि मैं पुजा नहीं कर दी थी हस्बिन कर रहे थे तो जैसे ते से वो कर पाए कर लिये तो ऐसे कुछ अलग-अलग रहता है सब के रिती नीतिस तो आप लोगों मैंसे बहुत से लोग ओडिया हो आप लोग कैसे क्या पुझा किये परमपुर साइट में जो हो वो सब कैसे पुझा किये मुझे कम्मेंट करके बताना और मुंबाई वाला व्लोग सब आप लोग देख चुके हों के कैसे लगा मुझे बताना अगर आप भी प्लान कर रहे हो मुंबाई के लिए आप लोगों बहुत ही हेल्थ होआ होगा तो आज का ये व्लोग और कुछ मैं दिखाना नहीं चाहती ये छोटा सा व्लोग आप लोगों के लिए था क्योंकि लास्ट टाइम सुद्रसाबत भी मैं नहीं कर पाई थी तो सोचे आज थोड़ा सा कर लेती हूं व्लोग और आज मैं कुछ स्पेसल नहीं आज बिना प्यार सुन का खाना बनाऊंगी पालंगपूरी और आलूके करी बना लूगी है कि ये बजया है और बोगो सारे वीडियों बनाने है बनाने हुली लेटेड हुली के सके स्कीन केर है किया और पनना रिपियाट पर के फुःण बिडेयो Κारू हुली अब बहुरी कम दिन है अगर आप लोग कुछ प्लान करोगे तो इतने दिन टाइम मिलना चाहिए आप लोग को तो बस ये था अज का ये व्लोग ये छोटा सा व्लोग अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना मेरे चानल में अगर ने हो चानल को अगर अगर बेल इकन भी प्लेश कर ले ना फूचर नोटीए के लिए चले ब्रेंस मिलते है एक नया वीडियो के साथ तब तके लिए बाबाई टेक के लिए टेक के लिए सी यू अग बेरी वेरी हापी सुदसावता तो आफ यू बाई